स्वागत है आप सभी का Tarun India Institute के इस यूट्यूब चैनल में, जहां हम लोग बात करेंगे कंप्यूटर और उससे जुड़ी जानकारियों के बारे में। History and evolution के पिछले दो पार्ट में हमने देखा कि कंप्यूटर का कॉन्सेप्ट कैसे आया, दुनिया का पहला प्रोग्रामेबल कंप्यूटर किसे कहते हैं और चार्ल्स बैबेज को ही क्यों कहा जाता है फादर ऑफ the computer, जबकि उन्होंने कोई भी मशीन पूरी तरह बनाई ही नहीं। तो अगर आप लोगों ने इन टॉपिक्स को नहीं समझा है, नहीं देखा है, तो आप पिछले video में जाकर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम लोग देखेंगे कि किस तरह एनालिटिकल इंजन के ही कॉन्सेप्ट से साल दर साल डेवलप्ड कंप्यूटर बनते गए और उनके नाम क्या हैं, किस तरह वो काम करते हैं। तो आज का टॉपिक यही है, computer evolution after Babbage analytical machine. तो आइए खुद को खुद से थोड़ा और बेहतर बनाते हैं। अब हम एक एक करके कुछ कंप्यूटर्स को देखते हैं। शुरुआत करते हैं टेबुलेटिंग मशीन से। ये टेबुलेटिंग मशीन 1890 में हरमन होलेरिथ के द्वारा बनाई गई थी। इसमें भी एनालिटिकल इंजन की थ्योरी के तरह ही पंच्ड कार्ड्स का इस्तेमाल किया जाता था इनपुट और आउटपुट के लिए। बाद के मॉडल्स में इस मशीन का इस्तेमाल बिजनेस पर्पस से भी किया जाने लगा, जैसे अकाउंटिंग में और स्टॉक कंट्रोल में। लेकिन इस मशीन का सबसे पहला इस्तेमाल 1819 के यूएस सेंसस में, मतलब पॉपुलेशन कैलकुलेशन के लिए किया गया था। हरमन होलेरिथ की टेबुलेटिंग मशीन कंपनी ही 1924 में और भी कंपनीज के साथ मर्ज होके आईबीएम यानी इंटरनेशनल बिजनेस मशीन बन गई, जो आज भी बहुत बड़ी कंपनी है। चलिए अब बात करते हैं डिफरेंशियल एनालाइजर की। ये मशीन मैकेनिकल एनालॉग कंप्यूटर थी, जिसका इस्तेमाल डिफरेंशियल इक्वेशन को इंटीग्रेशन के द्वारा सॉल्व करने के लिए किया जाता था। इसमें व्हील और डिस्क के मैकेनिज्म से ही इंटीग्रेशन निकाला जाता था। बाद में इस मशीन में एडिशन भी और सब्ट्रैक्शन भी, ये दो कैलकुलेशन भी ऐड कर दिए गए। इस मशीन को एमआईटी में हैरोल्ड लॉक हेजन और वैनवर बुश ने 1931 के आसपास बनाया था। चलिए अब बारी आती है मार्क वन कंप्यूटर की। इसे IBM automatic sequence control calculator भी कहा जाता था। मार्क वन के कॉन्सेप्ट को हॉवर्ड एकन ने 1937 में पहली बार आईबीएम के सामने पेश किया। अगले कई महीनों की चेकिंग के बाद 1939 में प्रोजेक्ट को अप्रूव कर दिया गया। एकन ने बैबेज की एनालिटिकल इंजन के कॉन्सेप्ट से ही प्रेरित होकर एक नए मशीन को निकाला, जो एनालिटिकल इंजन की ही एक रियलिस्टिक फॉर्म थी। मतलब एनालिटिकल इंजन जो थी वो तो सिर्फ पेपर वर्क थी, सिर्फ एक प्रोजेक्ट थी, मतलब वो कभी पूरी नहीं हुई। लेकिन हॉवर्ड एकन ने उनके इस प्रोजेक्ट के ही तहत अपनी एक नई मशीन बनाई, जिसमें उन्होंने और भी कई सारे फीचर्स को ऐड किया और वो 1944 में बन के तैयार हो गई। तो ये जो ऑटोमेटिक सीक्वेंस कंट्रोल कैलकुलेटर यानी कि हमारी मार्क वन कंप्यूटर थी, उसे 1944 में आईबीएम ने बनाया और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भेज दिया। इसे वर्ल्ड वॉर टू के आखिर में भी इस्तेमाल किया गया था बहुत से कामों के लिए, बैलिस्टिक मिसाइल्स, परमाणु परीक्षण में भी, और 1959 में डिसअसेंबल कर दिया गया। लेकिन इसके मेजर पार्ट्स आज भी हार्वर्ड में मौजूद हैं। तो आगे के video में हम लोग देखेंगे कि जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स क्या है, मतलब जनरेशन वाले कंप्यूटर के बारे में भी देखेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही। अब बारी आती है एक सवाल की, जिसका जवाब पिछले video के कॉन्सेप्ट से जुड़ा है। तो सवाल ये है कि चार्ल्स बैबेज की मृत्यु कब हुई थी? इसका सही जवाब आपको हमारे telegram चैनल पर या मेरे instagram अकाउंट पर मिल जाएगा। आप अपना जवाब कमेंट के ज़रिए दे सकते हैं। और अगर आपको किसी टॉपिक का एक्सप्लेनेशन चाहिए या कोई टेक्निकल वर्ड समझने में परेशानी है तो वो भी आप कमेंट में लिखिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि उस टॉपिक पे भी video बनाऊं और आपकी कंफ्यूजन दूर करूं। मिलते हैं अगले video में नए टॉपिक के साथ। खुद को खुद से बेहतर बनाते रहिए। धन्यवाद।